कल दिल्ली में 503 केस थे और पिछले 24 घंटे में आज 523 केस हैं तो पिछले 24 घंटे में 20 नए कोरोना के केस आए हैं इन 20 में से 10 मरकज के हैं और बाकी 10 दूसरे हैं तो 523 टोटल केस जो दिल्ली में हैं उसमें मरकज के 330 केस हैं जो विदेशों से लौट के आये थे और विदेशों से कॉरोना लेके आये थे ऐसे 61 लोग है साथ लोगों की टोटल अभी तक मृत्ति हो गई है पिछले 24 घंटे में एक व्यक्ति की मृत्ति हो गई है 25 लोग ICU में है आठ लोग वेंटिलेटर पे हैं बाकी लोगों की स्थिती स्टेबल है पिछले कुछ दिनों में शायद आप लोगों को ऐसा लगा होगा कि दिल्ली के अंदर केस बड़ी तेजी से बढ़ रहे हैं मैंने पिछले 2 दिन में भी कहा था कि एक कारण उसका है कि मर्कज के केस बहुत तेजी से बढ़े जैसे 523 में से 330 केस तो मर्कज के ही हैं मरकज के केस बहुत ज़ादा तेजी से बढ़े जिस वज़े से और दूसरा एक कारण है कि अब हमें टेस्टिंग किट मिल रही है तो हमने टेस्टिंग बहुत बढ़ा दिये पिछले कुछ तिनों में और हम चाहते हैं कि जो भी टेस्ट कराना चाहे उसका टेस्ट हो और ताक कि जो कोरोना के पेशेंट्स हैं उनको ऐड़नीफाई किया जा सके उनको ट्रीट किया जा सके उनके को अपर आगे लोगों को ना फैलाएं तो जितनी जादा हम टेस्टिंग करेंगे उतनी जादा हम को रोकने में कामयाब होंगे यह दूसरे देशों में भी जैसे साउथ क सबसे काम्याब माना जाता है। साथ कोरिया ने भी यही टेकनीक अपनाई थी कि ज्यादा से ज्यादा से ज्यादा टेस्टिंग की थी। अब दिली के अंदर भी हम कूब टेस्टिंग करने वाले हैं। एक छोटा सा जैसे मैं अगर आटब दूँ तो 25 अपरेल के आसपास हमारे 100-800 डेली टेस्टिंग हो रही थी और उसके बाद एक अपरेल के बाद से लगबग हम 500 डेली टेस्टिंग कर रहे हैं और अब 500 से भी ज़ादा 1000 के करीब डेली टेस्टिंग हमारी पहुँच रही है और इसको बाते आने वाले समय में बढ़ाते जाएंगे हमने 1,00,000 टेस्टिंग किट्स के ओर्डर दे दिये हैं शुकरवार को से 1,00,000 किट्स आ जाएंगी तो उसके बाद हम बहुत बड़े लेवल पे हम टेस्टिंग कर सकते हैं पिछले कल हम लोगों ने 6,90,000 लोगों को लंच कराया था और लगबग 6,94,000 लोगों को डिनर कराया था मेरी आप सब लोगों को मेरा भरोसा है विश्वास है कि एक भी आदमे को दिल्ली के अंदर हम भूखे नहीं सोने देंगे हम लोग 6,90,000 लोगों को हमने लंच कराया और 6,94,000 लोगों को हमने डिनर कराया लेकिन इसके अलावा मैं जानता हूँ कि बहुत सारे लोग समाज के अपने अपने स्तर के उपर खाने के पैकेट्स बाट रहे हैं अपने अपने स्तर के उपर लोगों को खाना खिला रहे हैं भूखों को खाना खिला रहे हैं उन सब को मैं सलाम करना चाहता हूँ और इस वक्त सारा समाज मिलके इस विपदा से जूज रहा है जैसा मैंने बताया था 71 लाख लोग जो राशन कार्ड धारी हैं उनको हम हर व्यक्ति को, 71 लाख लोगों को हर व्यक्ति को साड़े साथ किलो राशन मुफ्त दे रहे हैं, ऐसे बहुत सारे लोगे जिनके अस राशन काड़ नहीं हैं, लेकिन वो भी बहुत गरीब हैं, उनको भी अभी खाने की दिक्कत हो रही है, उन लोगों को कल से राशन म पटना चालू होगा, हमने 10 लाख लोगों को हर व्यक्ति को प्रती व्यक्ति को 5-5 किलो राशन दिया जाएगा, 4 किलो गेहूं, 1 किलो चावल, हमने सब के लिए राशन का इंतिजाम कर लिया, अभी शुरू में 10 लाख लोगों के लिए इंतिजाम किया है, लेकिन अगर कम सभी MLA सभी MP सभी counselors वो लोग भी सुनिश्चित करें कि भीड नहीं लगनी जाए है अगर वहाँ भीड लग गई तो सारा lockdown का असर खतम हो जाएगा सोशल डिस्टेंसिंग मिंटीन करनी है और आपको हाय तोबा करने की जरूरत नहीं है आप धीरे धीरे आएए थोड़े लोग कल आए थोड़े लोग परसों आए थोड़े लोग उसके अगले दिन आए ये आपका खुला है चिंता मत कीजिए एक एक विक्ति को हम राशन दिल किया है लेकिन और भी इंतिजाम कर लेंगे अगर जुरूर पड़ी तो मैं पिछले दो दिन दिन से कह रहा था कि हमें पीपी किट्स की कमी है लेकिन हमारे पास केंदर सरकार की चिठी आई है कि 27,000 पीपी किट्स वो हमें अलोट किया है उन्होंने इसके लिए हम केंदर सर का शुक्रिया आदा करते हैं हमें उमीदे शाहिद ये पीपी किट्स कल या परसो तक हमारे पास डिलिवर हो जाएंगी और उसके बाद से दिल्ली में जो हमारे डॉक्टर्स हैं उनकी सुरक्षा के लिए एक बहुत महतोपून कदम होगा